पहला, छः महीने की अवधि किसी भी एंगल से विश्वास पे नहीं रखी जा सकती, क्योंकि जिस प्रकार से ये सरकार हर भर्ती में, हर एग्ज़ाम में इस प्रदेश के युवाओं के साथ धोखेबाजी, लूट खसोट करती आ रही है, तो छः महीने की अवधि पे तो विश्वास नहीं किया जा सकता। और इस देश की न्याय व्यवस्था क्या कहती है? इस देश की न्याय व्यवस्था की जो मूल भावना में से एक है कि न्याय मिलने में देरी भी अन्याय है। तो जब अब सरकार मान रही है कि पेपर लीक हुआ है, तो इन्हीं छात्रों को जो पहले से उनके पास प्रवेश पत्र है, उसी प्रवेश पत्र पे अधिकतम 15 दिन या कह लीजिए लोकसभा की अधिसूचना लागू होने से पहले दोबारा इनकी परीक्षा करा दी जाए। दूसरा सबसे अहम बिंदु यह है कि इन्हीं के एक उप मुख्यमंत्री ये कहते हैं कि पेपर लीक नहीं हुआ, और माननीय मुख्यमंत्री जी का निर्णय उस व्यक्ति को अपने आप में संदिग्ध कर देता है। तो मैं तो माननीय मुख्यमंत्री जी को ये चुनौती देती हूँ कि ये आपकी भी तो साख पे बट्टा है कि आपकी ही सरकार में बैठा हुआ एक अगर उप मुख्यमंत्री ये बात कह रहा है, तो मेरा निवेदन भी है और चुनौती भी है कि आप इस पे निष्पक्ष जांच कराइए और आपको समझ में आ जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि कौन दोषी है और उसके खिलाफ भी बहुत ही गंभीर कार्रवाई होनी चाहिए।
इसके साथ जो आरओ भर्ती भी पहले से डिमांड है स्टूडेंट्स की कि इसको भी रद्द किया जाए क्योंकि उसमें भी पेपर लीक की घटना सामने आई थी।
देखिए, उत्तर प्रदेश में आज जो आक्रोश है युवाओं के बीच में, और जितने भी लोग चाहे इलाहाबाद में बैठे हों चाहे इको गार्डन में बैठे हों, वो छात्रों का आक्रोश सिर्फ उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती को लेकर के नहीं है, उनका आक्रोश उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती घोटाले को लेकर नहीं है, उनका आक्रोश सिर्फ A R O P R O का जो पेपर लीक हुआ है उसको लेकर के नहीं है। उनका आक्रोश इस बात पे है कि इस प्रदेश का युवा रोज़ इस प्रदेश के हर कोने में नई नई चुनौतियों को फेस कर रहा है और उसको ठगा जा रहा है, और जो ठगा जा रहा है वो इस प्रदेश में जो सरकार है उसमें बैठे लोग षड्यंत्र कर रहे हैं। इस प्रदेश के जो बहुमत में जो लोग हैं, युवा हैं, उनके वर्तमान और भविष्य को ख़त्म करने के लिए।